नमस्कार, R9 TV के खास कार्यक्रम कुरुक्षेत्र 2019 में स्वागत है आपका। मैं हूं जयदीप राठी। आज हमारा कारवां पहुंचा है राई विधानसभा क्षेत्र में। ये वही राई विधानसभा क्षेत्र है जो haryana के सूर्य कवि पंडित लक्ष्मी चंद की जन्मभूमि है। ये वही राई विधानसभा क्षेत्र है जहां के मुरथल के पराठों का स्वाद पूरी दुनिया में जाना जाता है। आज यहाँ पहुंचे हैं, जनता से जानेंगे क्या इस vidhansabhachunav में जनता का मूड है, जनता किस पार्टी के नुमाइंदे को जिताना चाहती है, और इसको लेकर आज यहाँ पे जो डिबेट होगी उसमें हमारे साथ हमारे खास मेहमान यहाँ पहुंच चुके हैं। बीजेपी से मोहनलाल बड़ोली हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बीजेपी नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं और इस बार चाहते हैं कि उनकी पार्टी उनको टिकट दे इस विधानसभा क्षेत्र से। इंद्रजीत दहिया जी हमारे साथ मौजूद हैं, आईएनएलडी के वरिष्ठ नेता हैं और पिछला चुनाव लड़ा था और सबसे कम अंतर से महज तीन वोटों से यहाँ से वो चुनाव हार गए थे। रमेश बड़ोली जी हैं, जजपा के नेता हैं, प्रवक्ता भी हैं, वो हमारे साथ जुड़े हैं। हालांकि कांग्रेस पार्टी से हमारे साथ बहुत जल्द जुड़ेंगे, अर्जुन दहिया जुड़ेंगे। यहाँ से विधायक जयतीरथ दहिया के बेटे हैं, वो कुछ ही देर में इस कार्यक्रम में पहुंचेंगे। उसके अलावा इस हलके की जनता है वो हमारे यहाँ पर पहुंची है। तो सबसे पहले यहाँ से बीजेपी के जो नुमाइंदे हैं मोहनलाल बड़ोली, उनसे शुरुआत करेंगे कि पिछले पाँच साल में उनकी सरकार रही है तो क्या काम किए हैं इस हलके के लिए, राई विधानसभा क्षेत्र के लिए। ये भी बता दूं आपको, राई विधानसभा क्षेत्र कई मायनों में बेहद अहम है। दिल्ली सीमा के लगता हुआ, दिल्ली सीमा से लगता हुआ ये विधानसभा क्षेत्र है, यूपी की सीमा भी लगती है, यमुना बेल्ट का पूरा इलाका है। तो कृषि एक तरीके से कई कृषि के क्षेत्र में बहुत अहम मायने हैं। उसके अलावा इसे एजुकेशन का उभरता हुआ हब कहा जाता है और अगर राई विधानसभा क्षेत्र को न्यू सोनीपत कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले चलते हैं मोहन जी के पास। मोहन जी, आपकी सरकार है, आपकी पार्टी सत्ता में है, पिछले पांच साल में कोई पांच काम गिनवा दीजिए जो राई विधानसभा क्षेत्र की जनता के लिए आपने किए हों।
राई विधानसभा के अंदर सबसे बड़ा काम जो नेशनल हाईवे है उस पर बारह लेन का जो बनने जा रहा है और
नहीं, बनने जरा पांच साल बना तो नहीं है।
बालगढ़ का पुल का निर्माण हुआ और केजीपी और केएमपी जो तय समय से भी पहले पूरा हुआ, ये हमारी सरकार की उपलब्धि है। उसके बाद राई विधानसभा में महिला कॉलेज की जो स्थापना हुई वो हमारी सरकार की उपलब्धि है। और हमारी सरकार ने जिस प्रकार से यहाँ एजुकेशन सिटी का जो विकास हुआ है और यहाँ पर पूरे विधानसभा के अंदर सड़कों की जिस प्रकार से हमने सुधार किया है वो सारे, और स्कूलों का किया है, बिजली की व्यवस्था को ठीक किया है और यहाँ हॉस्पिटल की व्यवस्था को ठीक किया है और राई को, कुंडली गांव को कमेटी बनाने का काम हुआ है। कई यहाँ विकास के काम हमारी सरकार ने करवाए हैं। आप तो पांच कह रहे हैं, हमारी सरकार ने अनेक काम करवाए हैं जो मैं जनता के सामने गिना सकता हूँ।
मोहन जी, इनमें से कुछ जो काम आपने गिनवाए हैं उनको हम खुद भी देख के आए हैं। आप सड़कों की बात कर रहे हैं, आप बीसवां मील से जाइए, जो जठेड़ी की तरफ जो रास्ता जाता है वो बेहद खस्ता हाल में आप देख सकते हैं। आप कुंडली गांव की बात करते हैं, कुंडली गांव का जो अंडरग्राउंड वाटर लेवल है पूरे तरीके से एक तरीके से केमिकल उस गांव के अंदर से निकलता है, उसको लेकर सरकार ने कोई काम नहीं किया है। ठीक, आप काम गिनवा रहे, जनता के पास जाते सीधे। आप मानते हैं बीजेपी सरकार ने पाँच साल में काम करवाए हैं?
मैं नहीं मानता, जितने यहाँ बैठे आप उनसे ही पूछ सकते हो कौन से काम नहीं किए। जो धुरे हुड्डा साहब काम छोड़ के गए थे सारे पूरे होने लग रहे हैं और मोहन लाल जी के नेतृत्व में इनको यहाँ से जिता के भेजेंगे।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, आप बताइएगा।
बीजेपी सरकार में जो ये वायदे किए थे उनमें से कोई भी काम नहीं हुआ है। कह रहे थे कि बेरोजगार हैं उनको हम रोजगार दे, देंगे। जितनी भी सरकारी नौकरियां थी वो भी सर सरप्लस कर दी। कॉलेजेस जो स्कूल थे हमारे गांव के अपग्रेड कर रखे थे पहले चौटाला सरकार में, उनको भी उन्होंने दोबारा से मिडल करके या जो हाई स्कूल तक करके और चार पांच गांव के इकट्ठे जो साथ में मेन स्कूल के साथ जोड़ दिया गया है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारे साथ अर्जुन दहिया जी जुड़ चुके हैं, उनके पिताजी यहाँ से विधायक है जयतीर्थ दहिया जी, तो उनके पास चलते हैं क्योंकि विधायक उनके पिताजी हैं। तो अर्जुन जी, अभी मोहनलाल जी ने कुछ काम गिनवाए, उन्होंने कहा कि उनके पाँच साल में सड़कों की हालत बहुत बेहतर हो गई है, इंडस्ट्री का बहुत काम हो गया है, एजुकेशन सिटी का बहुत विकास हो गया है और जो एन एच वन जो बन रहा है इसको बारह लेन करने का काम उनकी सरकार ने कर दिया है। तो आपके पिताजी विधायक, आप आए नुमाइंदे हैं, क्या मानते हैं कि राई का विकास हो गया है?
दो लाइन कह दूं मैं पहले।
जी
जो दे रहे हैं फल, जो दे रहे हैं फल तुम्हें पके पकाए हुए, वो पेड़ तुम्हें मिले हैं लगे लगाए हुए। आपने सिर्फ फीता काटने के अलावा कोई काम नहीं किया। जो आपने नाम गिनवाए, एजुकेशन सिटी, एनएचआई, केएमपी, सारी सड़कें, वो सारे के सारे पत्थर पहले लग चुके थे, शिलान्यास हो चुका था, टेंडर हो चुके थे। आपने तो सिर्फ रिबन काटने का काम किया है। बाबू जी, मैं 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 बोल लूँ जी बाबू जी, आप
जी बताइए, आपके पास भी आएंगे, आपके पास भी आएंगे जी।
ये जो मेरे बीजेपी के बूथ एजेंट और पदाधिकारी मेरे भाई बैठे हैं, मैं इनसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, आपके बुलावे पे हम यहाँ आए हैं, प्लीज बात सुन लो जी। अब तक सिर्फ आप ही की बात चल रही थी भाई साहब, हम तो कभी पीछे।
जी बताइए बताइए अर्जुन जी, अपनी बात कीजिए, अपनी बात पूरी कीजिए।
डेवलपमेंट फंड का नाम लिया गया जी, कहा गया कि समान विकास किया जाएगा। मुख्यमंत्री जी के खुद के वर्ड थे कि हर हलके को हम समान विकास करेंगे जी। मैं, मेरे पिताजी,
तो क्या आप मानते हैं भेदभाव हुआ राई हलके के साथ?
मैं ये बात हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। दस रुपए की आरटीआई लगाओ और पता करो क्या राई हलके में एमएलए के पास डेवलपमेंट के नाम पे कोई फंड आता है। डीसी साहब इनकी फोन उठा लेते हैं, बात कराओ, लाउड स्पीकर ऑन करो, क्या डेवलपमेंट के नाम पे एमएलए के पास कोई अकाउंट है? मैं पूछना चाहता हूं।
जी अर्जुन जी आपके पास आएंगे और भी तमाम मेहमान हमारे साथ है। इंद्रजीत जी, आप आज जिस तरीके से बीजेपी के नुमाइंदे हैं उन्होंने अपने काम गिनवा दिए कि राई हलके में बहुत काम पिछले पाँच साल में हुआ है, तो आप क्या देखते हैं? आपने पिछला चुनाव लड़ा था, महज तीन वोटों से आप चुनाव हार गए थे और उसके बाद लगातार जनता के बीच में क्या देखते हैं आज के समय राई हलके के हालात क्या देखते हैं आप?
आज के समय तो राई हलके के इससे बुरे हालात तो किसी भी हलके के नहीं है। पानी जो ये फैक्ट्रियों में पानी वो नीचे जाके सारा का सारा इन्होंने जीरो कर दिया है। आपकी हेल्थ के लिए लगाओ, नहीं तो कहीं पीने का पानी उपलब्ध है। आपने बोला कि बीसवें मील से वहाँ सड़क पे चले जाओ, विकास का कार्य होता है। अगर आप गाड़ी पे थोड़ी ही हल्की भी गाड़ी होगी तो उसका बम्पर पर सब कुछ वहीं पानी में मिलेगा। उसके बाद नाथूपुर वाले रोड पर चले जाओ, सारी फैक्ट्रियां बंद होने के कगार पे है। और कोई वो कहता है एम्प्लॉयमेंट दी, एम्प्लॉयमेंट कहाँ दी इन्होंने? आगे जो फोर डी के फार्म निकाले भर्ती के, उसमें एम ए और एम एस सी के बच्चे हैं जो असली हकदार थे आठवीं और दसवीं के, वो कहाँ गए? ये एम एस सी वाला बच्चा माली का काम करेगा या दूसरा काम करेगा तो काम ही नहीं कर सकता।
और आपके हलके की समस्या, ये तो हो गया पूरे राज्य के हालात आप बता रहे हैं, आपने अपने हलके की बताई जो गिनवा रहे थे।
हाँ चलो हल्के की हल्के ही बताते। आपने कहा मुरथल ढाबे में बहुत बढ़िया खाना मिलता है। अब ये इतने चलान ठुक जाते हैं जो दिल्ली से बेचारे खाने के लिए आते हैं, उनकी जेब तो वो चलान में साफ कर देते हैं। और किसी का दस हजार जो दा-, ये जो मुरथल ढाबे पर आएगा वो दारू पी के तो आवेगा ही, या दारू पी के जाएगा भी वो, उनके दस हजार रुपये राह में ले लेंगे तो खाना की खा के जाएगा। ये, ये इनका विकास है।
चलो चल दे साहब, ये, ये, ये तो, ये तो, ये तो, ये तो सही काम किया सरकार ने।
नहीं, आप, आप सोचिए तो
अगर ड्रिंक एंड ड्राइव होती है तो बहुत लोगों की मौतें हो जाती है, तो अच्छा काम है सरकार का, इसका तो स्वागत करना चाहिए आप लोगों को।
हाँ हाँ बहुत अच्छा छोड़ो, अच्छा अरे सुनो, अरे सुनो सही भाई, आप एक बार सुनने की भी हिम्मत रखो। चलान तो चंडीगढ़ में भी होते हैं, सौ रुपये बेल्ट का होता है, और किसी आदमी का जो चंडीगढ़ में पड़ता है वो सोता बेल्ट लगा ले, सौ रुपये लगाऊंगे। यहाँ आप देखो जिसके पास बेल्ट नहीं होती वो कै रुपये का चलान दिखाते हैं। मान लिया जो आदमी हज़ार पंद्रह सौ रुपये ले, आप मैं आपको मुरथल ढाबे की बात बता रहा हूँ जो राई हल्के में है, आप जाके देखो ये जो चमचमाती गाड़ी तो मिल जाएंगी, जो हमारे कैसे जो छोटी गाड़ी हम जाया करते कोई गाड़ी नहीं मिले, क्योंकि वो हज़ार रुपये तो उस दोनों हो नहीं, और वो बेल्ट लगा का आवे नहीं, और बेल्ट लगा का नहीं आओगा तो हज़ार रुपये पुलिस वाले ले लेंगे, वो खागा की। ये तो मुरथल की बात थी। नंबर दो बात एजुकेशन सिटी के बता रहे हैं, ये कर दिया वो कर दिया।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम से करते हैं। नारी गांव में साइंस की क्लास हटा के नारा कर दी। आजकल लड़कियां अपने घर पे सेफ नहीं है, जो पाँच किलोमीटर जाएंगे वो क्या पढ़ेंगे। अगर साइंस मास्टर नहीं है तो ये सरकार की जिम्मेवारी है साइंस मास्टर लगावे। इन्होंने तो आते ही ये कहा था अभी जितने ये गेस्ट टीचर हटाए सबको दे देंगे। इन्हें आज तक एक भी काम सिर्फ भ्रष्टाचार के सिवा, ये भ्रष्टाचार ही ना है। एक हज़ार रुपये का चलान दो सौ रुपये दे दे वो पुलिस वाला भी राजी और वो काम वो ये, ये खुला भ्रष्टाचार चालू नहीं कर रहे तो और क्या करें।
बिल्कुल दिया साहब आएंगे आपके पास, हमारे साथ रमेश बडोली जी भी हैं। अ, मोहन जी आपकी बातों को झुटला रहे जितने नेता हैं तमाम लोग झुटला रहे हैं। तो रमेश जी आप क्या मानते हैं जो बातें कही गई है रा-, राई विधानसभा हलके के विकास को लेकर, उनको आप कैसे मानते हैं, अपनी पार्टी की तरफ से क्या पक्ष रखेंगे?
हमारे साथी मोहनलाल जी ने कहा, भाजपा के नेता ने, कि केएमपी का जिक्र किया। KMP doctor Ajay Singh Chautala ji parliament member थे, तो उन्होंने सेंटर से पास कराया था और 2004 में इसका नींव का पत्थर रखा गया था, चौटाला साहब ने रखा था। इन्होंने पत्थर पे पत्थर लगाने का काम किया। दूसरी बात, इन्होंने कहा नगर पालिका कुंडली
नहीं, उसके बाद आपकी सरकार बदल गई, काम कोई ना कोई तो करेगा और जो काम करेगा वही पत्थर भी लगाएगा।
10 साल चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी ने उनको रोक के रखा, उसके बाद केजीबी के साथ ही ये कंप्लीट हुआ। काफ़ी काम चौटाला साहब के टाइम में हो भी गया था। फिर नगर पालिका की बात है, बीजेपी के साथी ने कहा कि नगर पालिका बना दिया, आज तक कोई चुनाव नहीं आया, कोई मेंबर नहीं, वो फाइल तक ही सीमित है, धरातल पे वो कुछ नहीं है। नगर निगम नहीं है, नगर निगम के हमारे करीब 26 गांव ले रखे हैं जिनमें यहाँ भी चुनाव नहीं है। और राजीव जैन जो यहाँ के मंत्री हैं, वहाँ से जो पूरा पैसा हड़प रहे हैं नगर निगम के नाम के नाम पे, इन लोगों की जो पंचायती ज़मीन एक्वायरमेंट हुई थी उनकी एफडी को भी उसका भी कोई भी अता पता नहीं है। एक मुरथल के अंदर 3 पॉइंट सिस्टम लगाया था जिसमें करोड़ों रुपया खर्च कराएगा, जिसमें करीब 10 करोड़ का खर्चा दिखाएगा, आज वहाँ ईंट तक भी नहीं है। बीजेपी ने एजुकेशन के नाम पे देखिए, डी करस्ट में आप इसमें 20वां मील पे 2 साल से एडमिशन बंद है जेबीटी के। जो गरीब का बच्चा सरकारी जेबीटी कर लेता था, आज वो प्राइवेट में जाना पड़ता है। इन्हें सर, प्राइवेट कॉलेज के साथ मिली भगत करके इन्हें लूटने का काम किया। जहाँ तक प्रदेश की बात है, चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी भी कहते हैं कि अब तक बयासी करोड़, 2014 तक बयासी हजार, हजार करोड़ का कर्ज था प्रदेश पे, उनसठ हजार करोड़ का कर्ज चौधरी भूपेंद्र हुड्डा अपने टाइम पे बढ़ा कर गए थे और वो बयासी से 1,80,000 करोड़ का कर्ज पिछले फरवरी के महीने में हो चुका, जिसमें ब्याज ब्याज ही इतना भरना पड़ता है कि आज कोई भी साधन नहीं जुट पाता।
जनता हमारे साथ मौजूद है, जनता क्या सोचती है, जनता का क्या कहना है, आप बताएंगे। आपका विधानसभा क्षेत्र है, आपके हलके में कितना विकास हुआ इन पाँच सालों में, और क्यों, अ, यहाँ से अगर जो विधायक नहीं बन पाए बीजेपी के, तो क्या इसका खामियाजा भुगतना पड़ा यहाँ की जनता को?
जयदीप जी, ऐसा है, सरकार होती है तो विधायक की कोई ज़रूरत नहीं होती, सरकार समान रूप से काम कराती है हर हल्के में, विधायक की ऐसी कोई बात नहीं है। इनकी नीति और नियति नहीं है काम कराने की। सारा खस्ता हाल हमारे राई हल्के का जितना बुरा हाल है, ये इंडस्ट्रियाँ देखो, हमारे गाँव में कहीं भी जाके देखो, सड़कों पे जाके देखो, इतना बुरा हाल है। एजुकेशन का ये नाम ले रहे हैं, ये रोडों का नाम ले रहे हैं, बारह लेन का आप भी कह रहे थे, बना कहाँ है? सिर्फ टोल लेने का काम किया है, सिर्फ टोल लेने के लिए काम चालू किया, ना कि जनता की जेबें खाली करने के लिए। कोई विकास नहीं हुआ। ये सिर्फ प्रचार की, प्रसार की और भेदभाव की, जाति पाति की राजनीति करती है बीजेपी, और इनको कोई काम नहीं है।
जी बिल्कुल, आप क्या कहेंगे अपने हल्के को लेकर? बहुत शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में बताइएगा।
कति ये करें शिक्षा के हम। मैं टेना गाँव को भाई साहब भी जानते होंगे, बड़ोली जी, वहाँ जा जाके पूछो, पहले बारह टी, पंद्रह टीचर थे, तीन टीचर कम कर दिए, टीचर बढ़ाने चाहिए। अब जो ट्रांसफर नीति है, आप जाकर पूछो, एक स्कूल में सत्तर, कुल टोटल सत्तर हैं, वहाँ तो साठ टीचर हैं। एक अटेने में शायद साढ़े सात सौ बच्चे हैं, वहाँ नौ टीचर हैं। ये शिक्षा में बदलाव किया।
जी बिल्कुल, मोहन जी आपके पास आएंगे। आपने पांच काम गिनवाए थे, सड़कों के काम गिनवाए थे, एजुकेशन सिटी का काम, सड़कों का काम। जनता ने तो सबको नकार दिया, कहा कि एजुकेशन सिटी बनाई तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बनाई, आपकी सरकार ने नहीं बनाई। केएमपी का काम शुरू किया, बहुत पहले शुरू हो चुका था, वो मास्टर प्लान में था, उसके बाद ये हो रहा है। स्कूलों की हालत यहाँ की जनता बता रही, तो क्या कहेंगे कि सभी काम के लिए हवा हवाई है?
जो मैंने बताया था एजुकेशन सिटी का विकास किया है, मैंने ये बोला ही नहीं, आपके इसमें रिकॉर्डिंग में चेक कर लेना कि हमने इसको बनाया है, हमने इसका विकास किया है। ला यूनिवर्सिटी सोनीपत के अंदर अब एडमिशन होकर चालू हुई
नहीं, यूनिवर्सिटी तो उस समय ही हो गई थी कि आएंगे, उन्होंने जमीन खरीद ली। जैसे ही एजुकेशन सिटी बनी तो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी ने जमीन खरीद ली थी वहां पे।
तो उनका विकास का तो काम कराना था ना, कोई यूनिवर्सिटी यहाँ स्थापित हो। ला यूनिवर्सिटी एसबीआईटी पलड़ी के अंदर किराए की बिल्डिंग लेके चल रही है, बिल्डिंग कंप्लीट नहीं हुई थी। उसके बाद हमारा राई स्पोर्ट्स स्कूल था, ला यूनिवर्सिटी बनाई है हमने। हिंदुस्तान में दो ला यूनिवर्सिटी थी, जो तीसरी सोनीपत में बनाई है। बहुत बड़ी सौगात ये हमारे राई विधानसभा को मिली है। उसके बाद केएमपी और केजीपी, ये आप सबको पता है दो हज़ार चौदह चार के अंदर अटल बिहारी वाजपेयी जी इस देश के प्रधानमंत्री थे, उस समय इसकी नींव रखी गई थी, लेकिन दस साल तक काम तो नहीं हुआ। काम नरेंद्र मोदी जी यहाँ आए, देश के प्रधानमंत्री यहाँ आए, वो विकास का पत्थर लगा के गए और तय करके गए, समय तय करके गए, तय समय में वो बन के तैयार हुआ है। और यहाँ जो भी काम हुए समय से पहले पूरे करवाए हैं। सारा जो विकास का मॉडल है देश के अंदर, देश की सोच बदल रही है, देश बदल रहा है, लेकिन ये जो आरोप प्रत्यारोप राजनीतिक तौर से लगाए जाते हैं, जैसे स्कूल की चर्चा मेरे भाई ने की है, तो हमने ऑनलाइन सिस्टम किया, जिस स्कूल में जितने बच्चे होंगे उसी रेशो में वहाँ पर टीचर भी होते हैं। और हमारी ट्रांसफर पॉलिसी की तो पूरे देश के जितने भी प्रांत हैं और भी, उन्होंने इसका पालना करने के लिए यहाँ अध्ययन करने के लिए आए। सबसे अच्छी पॉलिसी है। हमने राजनीतिक जो राजनीतिक दायरे में लेके जो काम होते थे वो सारे हमने बंद किए हैं। और ट्रांसपेरेंसी जो है, स्पष्ट नीति है, उस पर हम काम करते हैं। कोई भी हमारी सरकार में घोटाला नहीं हुआ, कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ।
मोहन जी, एक, एक बात निकल के आ रही है कि राई को एजुकेशन हब के रूप में देखा जा रहा है। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज आ गई हैं, राजीव गांधी एजुकेशन सिटी है, ओपी जिंदल यूनिवर्सिटी है, मुरथल यूनिवर्सिटी है, निफ्टम है। लेकिन जब हम जनता के बीच गए, लोगों से हमने आज पूरा दिन बातचीत की, तो यहाँ के लोगों का एक दर्द जल का उन्होंने कहा कि बिल्डिंगें बन गई हैं, लेकिन हमारे लिए क्या है? जिन किसानों की ज़मीन गई ना, तो उनके बच्चों के लिए कोई मुफ्त शिक्षा का इस तरीके का कोई प्रावधान लेके आई, या फीस कम हो फीस माफ़ी कोई प्रावधान नहीं लेके आई, या रिजर्व कोटा की यहाँ के बच्चों को उन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिल सके, यहाँ के बच्चे आगे जाए, इस तरीके का कोई प्रावधान नहीं। तो लोगों ने कहा कि हमारे लिए चाहे कितनी और भी यूनिवर्सिटीज खोल दीजिए, हमारे हलके के लोगों के लिए क्या फ़ायदा है? जिन्होंने अपनी ज़मीनें दी है, जहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ बनी है, उनके लिए किस तरीके का प्रावधान रखा नहीं गया है?
जैसे हमारा एरिया खेती बाड़ी का काम करता था, लेकिन जिसके पास ज़मीन होती थी उसके अलावा भी जो गांव में बगैर ज़मीन के आदमी रहते थे वो उसी ज़मीन से काम करते थे, उनका भी एक हिस्सेदारी रहती थी, वो उस गांव को अपना मानते थे। इसी प्रकार से जब हमारे यहाँ ये यूनिवर्सिटियाँ लगेंगी, यहाँ काम होगा, तो यहाँ के आदमियों को रोजगार भी मिलेगा। ये बात नहीं है कि रोजगार नहीं मिलेगा, हमारे बच्चे पढ़ेंगे भी, उनको रोजगार भी मिलेगा।
तो क्या आप मानते हैं कि एजुकेशन में यहाँ पर कोटा होना चाहिए था यहाँ के लोगों का, जिनकी ज़मीनें गई हैं, जो राई विधानसभा क्षेत्र के रहने वाले लोग हैं, उनके बच्चों को यह हक मिलना चाहिए था?
ये पॉलिसी मैटर है और जो जो सरकार का नियम है उस सर, तो सरकार नियम ने बनाई है जिस प्रकार से जो जब कोई कोई चीज बनती है उस टाइम पर उसकी पॉलिसी बनाई जाती है, तो उस समय की सरकार ने क्या बनाया है क्या नहीं बनाया है।
पॉलिसी तो सरकार ही बनाती है ना। तो बिल्कुल जनता के बीच, जनता से आवाजें आ रही, जनता के बीच जाएंगे, उनसे उनसे जानने का प्रयास। जी जी बताइए।
मो-, मोहनलाल बड़ौली जी कहते हैं लॉ यूनिवर्सिटी बनवाई है, क्या 10 लाख से कम डोनेशन में उस यूनिवर्सिटी में किसी का एडमिशन करा सकते हैं? बताओ, करा सकते हैं? जो तालियां पीट रहे मेरे भाई, कोई क-, करा सकते हैं?
मोहन जी आप आइए, मैं आपके पास आता हूँ।
ये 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 राजनीतिक आरोप लगाने का जो काम है, नॉलेज नहीं है इन लोगों को।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
वो सरकारी लॉ यूनिवर्सिटी है, ऑनलाइन एडमिशन होते हैं, कोई डोनेशन नहीं है।
कोई डोनेशन नहीं, सही बात है। आएंगे आएंगे, जनता के बीच आएंगे, लोगों के लोग। जी बिल्कुल बिल्कुल बताइएगा।
आज से पहले मेरे बहुत सारे भाई सवाल करते हैं, मैं सवाल करना चाहता हूं कि भाई 10 साल पहले जब कांग्रेस सरकार थी या इनेलो सरकार थी, कोई भी बच्चा एजुकेशन पढ़ने के लिए नहीं जाता था, सब टेस्ट के लिए नौकरी के लिए 10 लाख रुपए दिए जा रहे थे, तो मेरा भाई कोई नहीं बोला उठ के।
आप बैठ जाइए, सबके पास आएंगे।
आज बीजेपी सरकार में टेस्ट क्लियर, मैंने 1000 बच्चों का, यदि यकीन नहीं चाहता मैं सबूत दूंगा ऑनलाइन कंप्यूटर पे, 1000 बच्चे वे बच्चे नौकरी लगे हैं जिनके घर में आज से पहले सरकारी नौकरी नहीं थी। दूसरी बात, लोग कहते हैं PhD BSc MSc, PhD BSc group D में लगा है। अरे ग्रुप डी में लगा तो सही, 10 लाख रुपए दे के, और जो ग्रुप डी आ रहा था वो एसपी लाख का था, जब किसी ने सवाल नहीं किया।
जी बिल्कुल बिल्कुल, सवाल आऊंगा। अर्जुन जी दो सवाल ले लेते हैं, आपके पास आएंगे सीधे। जी जल्दी कहिएगा, जल्दी।
भाई साहब, ये जो एजुकेशन सिटी ना छोटो जो ये बिल्डर ला के ला के बाढ़ रखे हैं, उनमें जो घोटाले हो रहे, कहते सबूत जेब में ले रहा हूँ, ये रे सारे के दिखा चुका हूँ, हुड्डा साहब के, चौटाला साहब के, कति सबूत के साथ। ये रे पढ़ो इन्हें, इस पे लिखा हुआ है दो बच्चे आठ छह नौ का नोटिस होने के बाद भी रजिस्ट्री हुई है। कभी होता है ऐसे? पूरे हिंदुस्तान का कानून बदल सकता है, लेकिन अवार्ड होने के बाद कभी रजिस्ट्री नहीं होती। ये इसमें रही, ये कैमरे में रही, ये सारे हुड्डा साहब की देख लो, करतूत देख लो। जोर सा कहता हूँ, ये यहाँ से अर्जुन, अर्जुन भाई आपका पिताजी, आपका पिताजी भी यहाँ से।
अर्जुन जी से इसका सवाल लेंगे, आप कुछ कहना चाहते थे, इसका सवाल लेंगे उनसे। जी बिल्कुल
पहले सभी को राम राम। आपने जींद चुनाव देखा, भारतीय जनता पार्टी ने अपना परचम फहराया। लोकसभा चुनाव देखे, दस की दस सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीती जीती। अब जैसे ही चुनाव नजदीक आएगा, जितना विपक्ष है हरियाणा का, सारा का सारा विपक्ष यो एक महा ठगबंधन बन जाएगा लास्ट में आके, और इनको सीएम मनोहर लाल खट्टर एक लात में सारों ने मारेगा। सारी की सारी पिचासी पार, पिचासी पार सीट है, खर्ची, खर्ची और पर्ची।
जी बिल्कुल। दे, देखिएगा, लोक लोक लोकसभा चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों पे था, तो क्या आप मानते हैं कि इस, इस vidhansabhachunav में राष्ट्रीय मुद्दे हैवी रहेंगे या जो इस विधानसभा क्षेत्र की बात है वो होगी?
भाई साहब राठी साहब, खर्ची और पर्ची खत्म हुई। राष्ट्र, राष्ट्रवाद, देशभगत, देशभगत और राष्ट्रवाद चलेगा हरियाणा में। धारा तीन सौ सत्तर, पैंतीस ए।
देखिए चुनाव मुद्दों पे तो चुनाव मुद्दों पे लड़ जाते हैं। अर्जुन जी के पास चलते हैं सीधे। अर्जुन जी, दो बड़े आरोप लगे एजुकेशन सिटी को लेकर, लगा कि आपके राज में बनी थी, कांग्रेस की सरकार थी, आपके पिताजी यहाँ से विधायक थे। उसके अलावा एक और बात निकल कर आई थी कि जो सवाल इन्होंने किया था, जो बड़े-बड़े बिल्डर आ गए हैं उसमें बड़ा घोटाला, किसानों की जमीन को लिया गया और उसके बाद जो बढ़ा चढ़ाकर बिल्डरों को बेचा गया, ये बड़ा घोटाला यहाँ पे हुआ।
मैं दो मिनट का समय ज़रूर लूँगा, कई पॉइंट क्लियर करूँगा जी। पहली बात तो कही गई ट्रांसपेरेंसी की जी। मैं पूरे राष्ट्र की और haryana की बात नहीं करता जी, मेरा छोटा सा राई हल्का है जी, मैं इसी की बात करता हूँ जी, ट्रांसपेरेंसी की बात करता हूँ, इन्हीं के गांव की बात करता हूँ जी। हमारे मोहनलाल जी बड़ौली गांव से संबंध रखते हैं जी। डी ग्रुप की भर्ती का जिक्र किया गया जी, कहा गया कि दस-दस लाख रुपए दे के नौकरियां लगती थी जी। मैं इनसे पूछना चाहूँगा, क्या इन्हीं के गांव के डॉक्टर राकेश जो कुम्हार बिरादरी से थे, उसका मर्डर होया था जी, उसकी डायरी में पैंतीस आदमियों के लिस्ट में नाम थे, नौकरियों के आठ-आठ लाख रुपए ले रखे थे। ऑन रिकॉर्ड पुलिस ने एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए रिकवर करे। आज तक उस आदमी की बॉडी नहीं मिली, आज तक आज उस आदमी का मोबाइल नहीं मिला। क्यों? क्योंकि वो कविता जैन की गाड़ी चलाता था, इसलिए उसके घर के बाहर धरना रखा जाता था। और ये कहते हैं कि दस लाख रुपए में भर्ती थी। मैं ये बात पूछता हूं, तहसीलदार की भर्ती, पेपर लीक, एफआईआर हुआ, आदमी पकड़ा गया, उसने एक के बयान में कबूल किया, उसने तीन आदमियों के नाम लिए, वो भी अरेस्ट हो गए, फिर भी लिस्ट लग गई, फिर भी लिस्ट लग गई। और फिर कहते हैं कि जी ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी। मैं यूं पूछता हूं, आप लोगों के चैनल के माध्यम से ये पूछना चाहूंगा, इस मंच के माध्यम से पूछना चाहूंगा, क्या haryana स्टाफ सिलेक्शन में गाजर मूली की तरह नौकरियां नहीं बैठी? उन आठ क्लर्कों को तो आज जेल में सड़ रहे हैं वो, पर चीफ मिनिस्टर ने कोई कलेक्टिव
अर्जुन जी इसका जवाब दे दिए, आपके ऊपर भी आरोप लगा था कि बिल्डरों के माध्यम से खरीद फरोख्त हुई जमीन की।
भाई साहब ने जिक्र किया, इस मंच के माध्यम से मैं चैलेंज करता हूं। अब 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 मेरा बोलने का मौका मिला है मेरे को, मैं बोलता हूं अब एजुकेशन सिटी और एक्वायरमेंट की जो हमारी ये केएमपी गई थी, सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ है वो मेरे परिवार को हुआ है, जय तीरथ दैया के परिवार को हुआ है। अगर 16 एकड़ जमीन हमारी इस एजुकेशन सिटी में एक्वायरमेंट ना हुई हो, हम election छोड़ देते हैं। और बताओ जी, पटवारी बुला लो, बुलाओ पटवारी और गिरदावर। और हाँ हाँ दिखाऊंगा मैं। मैं पूछता हूं, मैं ये बात पूछता हूं, जो आज इस जमीन के ठेकेदार बने बैठे हैं ये आरएसएस वाले, हमारे से हमारी जमीन का एक टुकड़ा बच गया था, उसको जमीन को बिकवाने के लिए सात लाख कमीशन वीरेंद्र चोटीवाला लेके गया था, मेरे परिवार से लेके गया था।
अब की बार जनता से सवाल लेंगे और जानेंगे कि किस नेता के आरोपों में कितना दम है और जो दावे कर रहे हैं उनमें कितना दम है। जी बताइए, बहुत शॉर्ट में बताइएगा, अपनी बात रखिएगा।
मैं सबसे पहले अर्जुन भाई जी को बोलता हूँ कि जैसे आपने डायलॉग बोला, बोला तो बहुत अच्छा है, लेकिन पुतले में और पुतले में जान होने में बहुत फर्क, फर्क है। आप लोगों ने उद्घाटन किया तो वर्क कौन करेगा, जनता या सरकार? नंबर दो, आपकी सरकार ने ऐसे काम किए हैं जो जनता को पसंद नहीं आए। नंबर एक, सौ गज के प्लॉट काटे, उन आदमियों के प्लॉट काटे हैं जिनके पास खुद के पाँच सौ गज के प्लॉट है। मैं सबूत दे सकता हूँ। तहसीलदार को, बीडीओ को, डीसी को और एक क्या नाम है आपको डीडीपीओ को, इनको सब मैंने कंप्लेंट की हुई है, बाकायदा मैं प्रूफ भी दे सकता हूँ उस चीज़ का, मेरे पास है। और उसके बाद
जी बिल्कुल इसका जवाब लेंगे, आपने अच्छी बात रखी, इसका जवाब लेंगे और जनता हमारे साथ है। जी बिल्कुल शॉर्ट में अपनी बात रखिएगा।
प्लॉट में रखेंगे मैं। प्लॉटों की बात रखी, प्लॉट कौन काटता? जो गांव में सरपंच है ना, वे पहले ही टाइम के लगे हुए हैं सरपंच, या कोई कांग्रेस का कोई लोकदल का, वे उसी हिसाब से ब-, जमीन बताते हैं,
चलो इसका जवाब नेता से लेंगे, आप अपनी बात रखिए।
नहीं अपनी बात रखते हैं तो ये बताते हैं ना भाई प्लॉट सौ सौ गज का प्लॉट, उन्हीं के, उन्हीं के आदमी का प्लॉट कट रहे जिनके सरपंच थे, और किसी का प्लॉट नहीं।
रिपोर्टिंग की है, उसका भी कोई जवाब नहीं है।
बिल्कुल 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 जारी रखिए, जल्दी बोलिए।
ये भाई साहब ने एक बात रखी भाई प्लोटों के बारे में। मैंने साढ़े सात साल हो गए प्लोट का केस लड़ते, गांव दीपालपुर से हूँ, जो कि प्लोट कटे हुए हैं। ये कहते हैं भाई डीडीपीओ ने, बीडीओ ने, इनने काटे। ये सारी गलती सरपंच की होती है अपनी वोट बटोरने के लिए, जिसके पास दो दो प्लॉट उनके काट रखे हैं। और मैं साढ़े सात हाई कोर्ट में केस लड़ रहा हूँ।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बात निकल गया। और भी लोग हैं यहाँ पे, उनसे भी जानेंगे। उसके बाद कुछ बुजुर्ग हैं, उनसे जानते हैं। जी बताइए। जी
मेरा जी दो दो हजार रुपये मोदी सरकार ने कही एक election से पहले हम एक टुकड़ा दे दिया, लो वोट दियो मैंने, आज तक मेरे खाते में दो हजार नहीं आए। दूसरी बात, मैं एक चार नवासी, एक चार पिछले साल, पिछले साल एक चार छः मैंने पेंशन के लिए कागज दिए अपने, तिरसठ साल का हो चुका हूँ, तीन बार फार्म भर चुका, ऑफिस में जाऊँ रिजेक्ट, मैडम बैठी के कह दे भाई रिजेक्ट, रिजेक्ट हो गए ताऊ जी, दोबारा भरो, दोबारा भरो।
नहीं, सरकार तो कह रही कि भ्रष्टाचार पूरे तरीके से खत्म कर दिया है।
भ्रष्टाचार की सुन लो, मैं भी लाइसेंस बनवाने गया, दलाल के थ्रू बात करो, कोटा में बैठे हैं ना, सरकार इनकी है, छह हजार रुपये लेंगे जी लाइसेंस, मिनट हम बनेंगे, सब तो पहले हम फोटो उतरेंगे।
तो अब भी पैसों का लेन देन होता है। जी आप, आप बताइए शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में।
हाँ, मैं विश्वसनीयता पे बात करूंगा पार्टियों की। कांग्रेस की विश्वसनीयता वो सबको पता है, वो जमीनों के घोटाले में सदा फंसी रही है। वो ये छोटी-छोटी जमीनें तो छोड़ो, वो कश्मीर को भी बेच दे, वो देश के किसी टुकड़े को भी बेच दे, उनकी बात छोड़िए। दूसरी मैं बात करूंगा कि आप क्या संदेश दे रहे हैं जनप्रतिनिधि के तौर में। हमारे एक प्रतिनिधि ने यहाँ पे कहा कि आ, आप गाड़ी चलाएं शराब पीकर, ये कोई संदेश नहीं है, ये संदेश बिल्कुल गलत है। आप, आप गाड़ी शराब पीकर नहीं चलाएंगे, ये बोलना चाहिए उनको। आप यहाँ पर राजनीति ना करें। दूसरा, उन्होंने एक प्रतिनिधि ने बोला कि राजीव जैन मंत्री हैं, लेकिन राजीव जैन मंत्री नहीं, ये विश्वसनीयता पे सवाल है कि आपको जानकारी ही नहीं है। अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप जनता को क्या जानकारी सही रूप से देंगे, क्या सेवा करेंगे और क्या कार्य करेंगे।
बहुत जल्दी खत्म कीजिए, जल्दी।
जी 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 जी। और मैं यही बात कहूंगा कि जो विश्वसनीयता, अ, इनका ये था कि ये कह रहे थे कि इनकी पेंशन वगैरह नहीं बन पा रही है, तो सरल केंद्र हैं, वहां पर आप जाएं, आपको किसी दलाल के पास जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप दलाल के पास जा रहे हैं,
नहीं, सरल के अंदर खुले अधिकारी तो वही बैठे, काम करने वाले लोग वही। मोहन जी, बहुत सवाल उठ रहे हैं। अब सबसे पहले यही कि जो आप भ्रष्टाचार खत्म करने की बात करते हैं वो हुआ ही नहीं है, तमाम आरोप यहाँ पर लग रहे हैं।
देखो, आपके टीवी चैनल पर आरोप लगाना तो बहुत आसान है, लेकिन जब आप जाएंगे तो उसको सिद्ध करके दिखाना दूसरी बात है। और आज पूरी तरह से ईमानदारी के साथ ऑनलाइन लोगों के काम होते हैं, चाहे आपने पेंशन बनवानी हो, चाहे आपने लाइसेंस बनवाना हो, चाहे आपने किसी भी प्रकार का कोई काम करवाना हो। रही किसान सम्मान निधि की योजना की बात, जो ऑनलाइन हमारे रेवेन्यू रिकॉर्ड के अंदर, रेवेन्यू रिकॉर्ड के अंदर जो जिस जमीन का मालिक था उनको सम्मान निधि किसानों को मिली है, और जिनको नहीं मिली है तो व्यवस्था बनाई हुई है ऑनलाइन, वो दर्ज करवा सकता है और उसको मिलेगी, वो किसान का हक है। और हमारी सरकार ने किसानों का भी, व्यापारियों का भी, और
तो सब खुशहाल हो गया आपके कहने से, सब कुछ हो गया है, haryana को जरूरत नहीं है। इंद्रजीत जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये कहना चाह रहा था जी, धरातल पे तो कुछ है नहीं इनका, न हवाई फायर है सारे के सारे, और रथ यात्रा करके दुनिया भर के पत्थर लगा दिए। जब यो पता लगने लग रहा है कि एक महीने के बाद election है तो उन पत्थरों पर कौन काम करेगा। अच्छा, दूसरी बात जो कह रहे हैं नौकरी की बात, आप बिजली विभाग में सत्तर के करीब नौकरी लगी है अभी, उनमें ये देख लो haryana के कितने हैं, राई के कितने हैं। एक मुख्यमंत्री वो कहता है फरसे तो गला काट लेंगे, तो उसकी आप ये देख लो उसमें कितना घमंड आया हुआ है। और घमंड तो भाई जनता ही चूर कर देगी उसका। ये तो थोड़े दिन की बात है, वो नाई के तो कहता ना अभी तेरे आगे आ जाएंगे, अरीब देख लेंगे। जो ये हवाई फायर रही नौकरी की बात, ये फैक्ट्रियों की बात है, कितनी फैक्ट्री आज के दिन बंद है। मेरे साथ चलो जी, इस भाई को सको, राई हल्के की कम से कम बीस फीसदी फैक्ट्रियाँ बंद है, कम से कम वो रोजगार तो था किसी गरीब को भी था, रोजगार की बात इनकी नहीं। अब ये कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उनतीस दिन से पूरे एक महीना हो गया खरखौदे के गर्ल्स कॉलेज की लड़कियां भूख हड़ताल में बैठी है, हक हमको सरकार में ले लो।
जी बिल्कुल, आप कुछ कह रहे थे रमेश जी।
माननीय मनोहर लाल जी जिस दिन मुख्यमंत्री बने, उन्होंने एक मैसेज दिया जनता को कि मैं बहुत ईमानदार हूँ। कोई साथी उसको खुशी होकर गुलदस्ता देकर उसको बधाई देने गया तो उसने पीछे फेंक दिया कि मैं ये गुलदस्ते नहीं लेता। और आज रथ यात्रा के दौरान किसी से गदा ले रहा है, किसी से त्रिशूल से ले रहा है, किसी से तल, वो तलवार ले रहा है, तो किसी से फरसा ले रहा है। और फरसा भी एक भाई ने कहा था हमारे ब्राह्मण समाज से हमारे पूजनीय है, हमारे हिंदू धर्म में ब्राह्मण समाज सर्वसामान्य माना जाता है, और उन्होंने ब्राह्मण की गर्दन पर तान दिया। इतना बेहुदा मुख्यमंत्री जो समाज को भी कलंकित करता है, ऐसा इस जनता को नहीं चाहिए। और जहां तक लोकल मुद्दे, मैं कुमासपुर गांव की बात करूंगा। आप थोड़ी ही बारिश होने के बाद उसकी फिरनी पे जा नहीं सकते, इतना बुरा हाल है, किसी भी गांव पर जाइए। और दो साल पहले, दो साल पहले शुगर मिल की टरबाइन फट गई थी, जो एक सरकार एक बॉन्ड करती है कि पूरा पचासी परसेंट गन्ना तो हम लेंगे और आपने डालना पड़ेगा। टरबाइन फटने के बाद इस इलाके का दस लाख क्विंटल गन्ना बचा था, उन्होंने लिया नहीं, उनका अपना गन्ना कहीं डालो, उन्होंने यूपी के कुछ मिलों में डाल दिया। आज चालीस करोड़ रुपया हमारे इलाके का यूपी के मिलों में ढाई करोड़ से है, और वो किसान फांसी खाने की तादाद पर है। ये हाल है। दो दो हजार रुपये खाते में डालने की बात की, कुछ साथी की आए, काफी के अस्सी परसेंट के नहीं आए, और उन्होंने ढाई सौ रुपये डीएपी पे बढ़ा दिया, दवाई पे बढ़ा दिया, डीजल बढ़ा दिया, पेट्रोल बढ़ा दिया, हर चीज खर्चा बढ़ा दिया, जीएसटी बढ़ा दिया। और ये तो शुक्र है माननीय दुष्यंत चौटाला जी का, इन्होंने ट्रैक्टर को भी कमर्शियल घोषित कर दिया था। पार्लियामेंट में ट्रैक्टर लेके गए और वो उन्होंने वो फैसला वापस लेना पड़ा। और तब जब, जब ट्रैक्टर को दस साल पुराने ट्रैक्टरों को एनसीआर से बाहर करने जा रही थी, उनको
जी बिल्कुल, अर्जुन जी के पास चलेंगे, राई विधानसभा क्षेत्र की बात करेंगे। अर्जुन जी, चार पांच बड़ी चीजें इस विधानसभा क्षेत्र के लिए होनी चाहिए। पहला, मेट्रो का प्रोजेक्ट बहुत लंबे समय से यहाँ से डिमांड थी, लेकिन 10 साल कांग्रेस की सरकार भी रही, कुंडली की बजाय बहादुरगढ़ चली गई। आरोप भी लगे कि यहाँ से जो विधायक थे उन्होंने सही तरीके से इस बात को आगे नहीं उठाया, वरना बहादुरगढ़ से ज़्यादा ज़रूरत कुंडली क्षेत्र के लोगों को थी इस मेट्रो प्रोजेक्ट की। उसके अलावा एक बस पोर्ट बनाने की बात थी कि यहाँ पर एक अंतर्राज्यीय स्तर का बस पोर्ट बनेगा, वो भी यहाँ पर नहीं बना। एन एच वन की हालत है वो बहुत ज़्यादा नहीं सुधरी। तो इसको लेकर क्या कहेंगे, आपके पिताजी विधायक हैं, क्या इन बातों को लेकर विधानसभा में कभी सवाल उठाए गए? क्या सरकार को बाध्य किया गया कि मेरे हलके के अंदर ये विकास काम करवाए जाने चाहिए?
कितनी विडंबना की बात है कि बीजेपी के पांच साल सरकार को हो चुके हैं और आज भी एंटी इनकम्बेंसी कांग्रेस की गिनवाई जा रही है। आज के दिन मुख्यमंत्री को जवाब देना पड़ेगा कि जिन वायदों पे बीजेपी सरकार में आई थी, क्या वो वायदे पूरे हुए कि नहीं। ये जो बहस का मुद्दा है, इसको सिर्फ भटकाने की कोशिश की जा रही है। अपने अपने प्रायोजित आदमी लाकर हल्ला मचाना, ये मैं समझता हूं कि ठीक नहीं है। मैं मानता हूं हमारे प्रदेश का सबसे पहला मुद्दा है बेरोजगारी, हमारे देश का पहला मुद्दा है, प्रदेश का पहला मुद्दा है महिला सुरक्षा। इतने बड़े-बड़े होर्डिंग हमने देखे थे, बहुत हुआ महिलाओं पे वार, अब, अब की बार मोदी सरकार। मैं अभी गढ़ी मेमारपुर गांव से आया हूं, वहां एक जवान बच्ची का रेप एक पुलिस वाले ने किया है और मुकदमा दर्ज हुआ है। क्या आपके चैनल ने दिखाया वो? मैं आप लोगों से पूछता हूं, मैं फिर आप लेके जा रहे हैं, आप इधर आइए।
जी बिल्कुल, मैं ये, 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 ये जो खबर आप कह रहे हैं ये सभी मीडिया में दिखाई जा रही है, दिखाई जा रहा है पैसा।
मैं, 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 मैं बताता हूं, मैं पूछना चाहता हूं, आप लोगों से अभी पूछना चाहता हूं, ट्रांसपेरेंसी की बात की जा रही है, सुरक्षा की बात की जा रही है, हमारे माननीय मोहनलाल बड़ौली की गाड़ी चोरी हो जाती है इन्हीं के पंप से, एफआईआर दर्ज होती है और आज तक गाड़ी नहीं पाली, और आप कहते हो कि हमारा देश कितना सुरक्षित है।
तो बिल्कुल मोहन जी, ये तो बड़ी बात इन्होंने कह दी है।
अ, मेरे, मेरे पंप से देखो, वारदात देश के अंदर चोर उचक्के होते हैं, वारदात कहीं भी कर सकते हैं, किसी के घर में भी कर सकते हैं। और वो वारदात हुई और वो गाड़ी इलाहाबाद पकड़ी गई और इलाहाबाद पंद्रह गाड़ियों का एक वो नेपाल लेके जा रहे थे, पूरा गैंग पकड़ा गया था, वो गाड़ी वहीं है।
नहीं, लेकिन ये तो बात हुई कि, अ, जो राई विधानसभा क्षेत्र है यहाँ पर क्राइम रेट बढ़ रहा है, चाहे, अ, हत्याओं की बात करें, लूट की घटनाओं की बात करें, आए दिन हाईवे पर कोई ना कोई लूट की बड़ी वारदात का अंजाम जो है वो बदमाश बेखौफ होकर दे रहे हैं।
देश का सबसे बिजी हाईवे हमारी राई विधानसभा से गुजरता है। हमारे एक तरफ उत्तर प्रदेश लगता है, एक तरफ दिल्ली लगता है और इधर पंजाब, हिमाचल और जम्मू कश्मीर, ये सारा इनका आने जाने का रास्ता है। तो यहाँ क्रिमिनल लोग आते हैं, पुलिस पकड़ती भी है और ये कोई ये नहीं है कि बीजेपी के राज में ये बढ़ा है, लेकिन ये कंट्रोल हमने किया है।
अर्जुन जी, लास्ट आपके पास आए हैं, कोई तीन विजन आप गिनवा दीजिए। आप फिर vidhansabhachunav की, इस बार vidhansabhachunav में आप जाएंगे तो अपने हलके के लिए तीन कोई सबसे अहम बातें जो आप चाहते हैं कि इन बातों को लेकर मैं जाऊंगा, चाहे रोजगार की बात हो, शिक्षा की बात हो, कोई भी तीन महत्वपूर्ण बातें जो आप लेकर जनता के बीच जा रहे हैं।
ईमानदारी और विश्वास, ईमानदारी और विश्वास हम लेकर अगर इस सभा में बैठा हुआ, चाहे वो आरएसएस का भाई हो, चाहे वो एनएलडी का भाई हो, चाहे वो बीजेपी का भाई हो, अगर एक भी आदमी मेरे ऊपर उंगली भी उठा दे या मेरे पिताजी के ऊपर उंगली भी उठा दे, हम यहीं के यहीं election छोड़ देंगे जी। और बताओ भाई, कोई आग आगा तो एक भी आदमी एक पैसे की अगर हमारे में से कमी काट दे, ये है ईमानदार। एक भी आदमी।
जी, ईमान, जी ईमानदार है, लेकिन काम क्या करेंगे हलके के लिए?
मेरी, मेरी बात सुनिए जी, मैं ये बात कहना चाहता हूँ जी, मेरे भाइयों ने कहा कि कांग्रेस भ्रष्ट, मैं मानता हूँ, मैं मानता हूँ, मेरे भाई मेरी बात सुन ले, मेरे भाई मेरे खड़ा हो जाए, मैं मानता हूँ भाई तेरे को बहुत दिक्कत है, घर जाना है तेरे को, एक मिनट रुक जा। मैं कहता हूँ जी, एक बात मैं कहना चाहूंगा, जब ये कांग्रेस वाले हमारे नेता ये बीजेपी में चले जाते हैं, क्या कृष्णा गहलावत जी कांग्रेस में से नहीं आई? क्या हमारे माननीय सांसद जी कांग्रेस में से नहीं आए? तब वो गंगा जी ना आगे सारे, तब उनके ऊपर से कोई आरोप खत्म हो गए। ये कांग्रेस मुक्त भारत नहीं है, ये कांग्रेस युक्त बीजेपी है। आज
जी बिल्कुल, इसका जवाब मोहन जी लेंगे। तो ये, ये बात इन्होंने कही कि ऐसा कौन सा वॉशिंग पाउडर है जिसमें धुल के सब नेता बिल्कुल पवित्र हो जाते हैं।
कांग्रेस पार्टी ने इस देश के साथ बहुत बड़ा धोखा किया, लंबे समय तक देश में भ्रष्टाचार को पनाह दी है और देश की जनता को धोखा दिया है। इसीलिए देश की जनता आज कांग्रेस से छुटकारा चाहती है, इसलिए कांग्रेस की ये हालत है। आज देश में कांग्रेस को कोई पसंद करना नहीं चाहता।
नहीं, ये तो कह रहे हमारे सभी नेताओं को तो आपने ले लिया है।
कांग्रेस पार्टी के अंदर जो अच्छे नेता थे वो आगे और वो चुनाव लड़ गए, लेकिन जो अच्छे नेता नहीं होंगे वो आगे चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। यही है बस।
चलो, चलो आखिरी सवाल आपसे, आप vidhansabhachunav लड़ना चाहते हैं, पार्टी टिकट देती है तो आपके कोई तीन बातें बता दीजिए, कोई तीन विजन बता दीजिए जो जनता के बीच लेकर जाएंगे और अपने हलके के लिए करना चाहते हैं।
हमा-, हमारे यहाँ जो, अ, अ, विकास का जो मुद्दा है, विकास सबसे बढ़िया, क्योंकि ये, अ, उत्तर प्रदेश दिल्ली से लगता हुआ एरिया है। विकास के जो अधूरे काम है वो सारे पूरे करवाएंगे और जो राई विधानसभा में नौजवान बेरोजगार हैं सबको रोजगार देने का काम करूंगा। और कानून व्यवस्था की जो बात आई है उसको पूरी तरह से सरकारी योजनाएं जितनी भी होंगी उनको पारदर्शी तरीके से सबको, जो समाज का अंतिम व्यक्ति है उस तक सरकार की सुविधा पहुंचाने का काम करूंगा।
जी हमारे साथ आईएनएलडी और जेजेपी से भी हैं। अ, इंद्रजीत जी, पिछला चुनाव आप महज तीन वोटों से हार गए थे, मलाल तो जरूर रहता है, लेकिन अब की बार मौका मिला तो आप अपना विजन भी बता दीजिए।
तीन वोट का हार तो औरों को सेधता होगा। हम तो भाई जुझारू आदमी है, तीन तारते या एक तारते हमारी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। हम तो लोगों के बीच में रहते हैं और लोगों के काम आते हैं और लोगों के काम करना चाहते हैं और हमेशा लोगों का काम किया है। हमारे, मैंने पहले election में भी कहा करता, अगर मेरे घर के दरवाजे कभी बंद नहीं होते, कोई भाई यहाँ भी बैठे हैं, यहाँ भी बैठे हैं, उनसे पूछो, मेरे यहाँ चौबीस घंटे कोई आया, मैंने उसका स्वागत किया और उसका काम किया जिस तरह मेरे से हो सका था। चाहे सरकार किसी की भी रही हो, लेकिन हम अफसरों का दरवाज़ा खटखटाना खूब जाना है और हम काम भी निकालते हैं। रही बात मोहन जी ने जो कहा अब भाई ये किया वो किया, हम इस बात में बढ़ते नहीं, जो कुछ हुआ ना वो सबके सामने क्या हो रहा है यहाँ पे। जितना बेरोजगारी इस राज में बढ़ी है आज तक किसी राज में नहीं बढ़ी। और ये लोग ये कहा करते सत्ता में आने से पहले स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करेंगे, स्वामीनाथन रिपोर्ट, और ये डीजल पेट्रोल इनके थोड़े ही रेट बढ़ा करते तो ये आधे नंगे होगा सड़क पर जाया करते कि ये आया इतना रेट बढ़ा दिया। लेकिन कोई इनसे पूछे आगे अब कित, अब किस चरम सीमा में ये महंगाई चल रही है। महंगाई की अर्थव्यवस्था तो पटड़ी तो उतार दी, बेरोजगारी उससे भी ज़्यादा। और इनके बड़े जो बड़े नेता है ना, वो ये कहा थे पंद्रह पंद्रह लाख खाते में आओगे, किसी खाते में आती नहीं आया। इनको सिर्फ भकाने के सिवा और दूसरी बात नहीं आती। लेकिन ईब के जनता ने मन बना लिया, ये कोई भकाई में नहीं आओगे। छः छः हज़ार का आकर थे, दो हज़ार देगा, चार हज़ार इन्हें छोड़े नहीं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। रमेश जी आपके पास भी बहुत शॉर्ट में अपनी पार्टी का विजन भी आप बता दीजिए।
पहले तो मैं भाई अर्जुन जी की बात कहता हूँ, ये कह रहे हैं ये कांग्रेस युक्त बीजेपी है, रमेश कौशिक हो चाहे राजीव जैन हो चाहे कृष्णा गहलोत गए हैं, इनका मतलब यह है कांग्रेस बीजेपी मिली हुई है। और जितने भी अब लूट रहे हैं ना, कांग्रेस में भी लूटा है, इन-, ये लुटेरे आपस में अदला बदली करते हैं। रही बात हमारे विजन की, मैं हम हरियाणा में दुष्यंत जी सीएम बनेंगे तो 75% युवाओं को रोजगार, हरियाणा के युवा रोजगार होंगे। और बिजली की व्यवस्था करेंगे, पावर प्लांट लगाएंगे, और जितने भी हम शुगर मिल को बड़ा करेंगे, जो भी किसानों की सुविधा होगी हम बिजली कनेक्शन फ्री देंगे, जो गांव की बिजली होगी उसके आधे रेट पर हम बिजली देंगे। ये हमारी
जी बिल्कुल। अब लास्ट लास्ट जनता है जी,
ए, एक राई हलके के करीब 50 गांव ऐसे हैं जिसमें रोडवेज की बस नहीं जाती, हर गांव में रोडवेज की बस पहुंचाई जाएगी।
जी जनता के पास आखिरी सवाल ले लेते हैं। जी बताइए बताइए, जो, जो जनता के दावों में कितना, जो नेताओं के दावे हैं उनको कितना सही मानते हैं?
मैं इन बीजेपी वाले भैया ने कहना चाहूँ, दो मिनट सुन भी लो। इबे भाई दो दिन पहला एक एमपी है इनका बीजेपी का चिन्मयानंद स्वामी, उसकी वीडियो देखी थी।
आप यहाँ के मुद्दों की बात कीजिए।
इब सुनते लो, पहला देश की कर लो, आड़े के भी बन जाएंगे। एक तो आवारा सांड छोड़ रखा हो तो फरसाले आंडा है। अरे एक एमपी इनके बलात्कार रेप करते आंडा मसाज करवाते घरा रखड़ी करे तो बड़का ही करनी पड़े, बाहर ले कड़े तो खट्टर का नहीं मेरा कोड़ पर मूछ दे। क्या करें भाई, रोड पर आते वही नहीं ना बकसता हमारे किसी ने कितने बस बक्सेगा।
जी बिल्कुल, जनता के बीच, जनता के बीच चलते हैं, जनता है। जी जी बिल्कुल बताइएगा, बहुत शॉर्ट में,
शॉर्ट में बहुत बढ़िया सवाल किया कि जैसे कि जैसे जेजेपी था, जेजेपी में क्या कहा जो आदमी अपने परिवार के साथ मिलकर नहीं चल सकता वो जनता ने क्या साथ चलाएगा?
बहुत जल्दी जल्दी बताइए।
एक भाई साहब एक मिनट, बात पूरी होने दो। दूसरी बात, अभी थोड़ी देर पहले क्या बात बोली गई कि भाई रेप होते हैं, अरे मेरा फर्ज नहीं पड़ता क्या मैं दूसरे की बहन बेटी को एक अपनी बहन बेटी की नजर से देखूं? सरकार ही सारे काम करेगी क्या? मेरा नेतृत्व क्या?
जी बिल्कुल बिल्कुल, और बात आप बताइएगा। जी जी जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे? कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये कहना चाह रहा था भाई साहब कि जैसे कांग्रेस से जयतीर्थ दहिया बने हैं, इन पाँच सालों में एक बार भी हल्के में बनने के बाद ना तो आए और ना कोई काम किया, ना किसी से मिले। कि राई की जनता ने बनाया तो है उनको, बड़ी मेहनत से बनाया है, ना जनता की कोई शिकायत पूछी, ना कभी आए, तो ये बताओ आगे कौन बना।
बिल्कुल, आपने तमाम नेताओं की बात सुनी, यहाँ जनता पहुंची है, जनता की बात आपने सुनी। और अब बहुत जल्द haryana में vidhansabhachunav होने वाले हैं। ये जनता तय करेगी कि किसकी बातों में, किसके दावों में कितना दम है और जनता किसे यहाँ से अपना विधायक बनाकर भेजती है। देखते रहिए आप R9 TV और खबरों के लिए जल्द मिलेंगे कल दूसरे विधानसभा क्षेत्र में ऐसे ही कुछ खास मुद्दों के साथ, क्योंकि राष्ट्र धर्म ही है सर्वप्रथम।